हेलो स्टुडेंट्स हम आगे पढ़ चुके हैं किचिन प्लांट्स में क्लोरोफिल नहीं होता हो दुसरे पर होते हैं मतलब कि अधर मोड आफ नूट्रियंस उसके अंदर दो टाप हमने अल्रेडी पढ़ चुके हैं अब थर्ड टाप की बात करते हैं सैप्रोटॉप्स सेप और डियंद फूद हो चुके ऊपर सैपरट ओप डिपंडट और यंप डिपंड़न आ फूद अब इसमें प्रोसेस कोन सी होती हैं तो सबसे पहले जो भी डी मैंटर को किस में कर देगा सालूूब्स проблем में कौन अब जो भी जूब्स कई कॉन बाइधेस्टिव जुस उल्एशन में करता है मैंट कर रहा है उसमें से जो न्यू जोडियान shakyम कर लेगा कौन सप्रोटाप instrument कर लिया मतलब उसको खाना मिल गया उसका फूड का біль मिल तो यह जो फुरसेस्स से उनको मिलते हैं हैं आफ उसके बात आता हैं सिंन्पाथिक समाओं मैंने पहले बताया था कि उसमें क्या होते हैं इpine idol यह पर मैंनेcm1 त le Penn test फंक शेडीए इसके को की पास chlorophyll है chlorophyll है मतलब राइट वो खाना बनाएगा या जो फंगर्णyu कि जो अलगा मतलs करेगा उसके पास तो खाना उसने बना है और डारे ख़ा जायगा पर बदले में फंगर्णosi उसको क्या करता है water and minerals it provides shelter water and minerals किसे अल्गा को कौन fungus मतलब कि दोनों एक दूस्ते पर dependent है वो उसको अल्गा उस fungus को खाना देता है तो fungus मतले में क्या प्रोवाइट कर रहा है water, minerals and shelter प्रोवाइट करता है राइट अब यहां पर एक inclusion होता है कि parasitic plants हमने कहा था उसमें भी दो plants थे और symbiotic relation में भी दो plants है बट रिमेंबर प्रासिटिक में क्या था एक हॉस प्लांट था और दूसरा परसाइट था और क्या कर रहा था खाना बना रहा था और परसाइट डिरेक उसे खाना खाना खा लेता था उसमें परस्टे नुट्रियंस उसको मिलते है पर बदले में परासाइट उसे कुछ नहीं देता वैर यह फंगास उसको कुछ देता है क्या देता है वाटर एंड मिनराल था इस दिप्रेंस बीविन अपरसित में नुट्रियंस, एं तरयक प्रासिते खानPN